जब हमारे भगवान श्री कृष्ण इस काम को शौक से करते तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं हानीचे एक पानी की जलधारा बैती है वहाँ पे यह पानी पीते हुए घर जाएंगे 17, 18, 19, 20, इस वह दो बहुत सारी उपर तक यार यह देखोगा इस कितनी बड़ी भिंडिया है और देखते हैं यह कैसी यह खरावे की अच्छी है बड़ी ममी घास निकालते हुए बड़े सुन्दर लग रहे हैं फो राजमा इसमें किस तरह से फैल गई है अच्छी राजमा है इस वारा प्लम की नरसरी है सारी कि सारी अब बहुत बड़िया है और भगवान की दया से अब जय मौसम भी साफ है अब यहां पर बारिश नहीं हो रही है हिमाचल में और देखो आज का व्लोग में स्टार्ट कर रही हूं जंगल से मैं अब जंगल आई हूं और यह मेरी गाय है बीचे मैंने गाय को चराने के बुक्स पढ़ने का भी अलगी मज़ा आता है जंगल में तो मैंने सोचे की साथ में गाय चरती रहेंगी और मैं बुक्स पढ़ती रहोंगी मुझे एटलिस्ट दो सी तीन घंटे यहां भी हो गया और गाय भी अच्छी तरह से रच चुकिया और मैंने भी अपना जो एक च भी अजब मैं अगॉँ और मैंने देखा ना अजकल बहुत सारे लोग इस काम कु फ्टा से शरता हैं है और मुझे आट है कि शानने वहाली वाली कौन सी बात है क्योंऽ करत 2729 अच्छे कर सकते हैं हम पन बहुत लागता है घर में फ्री बैटने से एक इसर चलाने श्यर्ज देने चला लेते हैं इनको भी अच्छा लगता आई ãyसाल की गाये बहुत की बढ़ी बड़ी होती है और यह ज़्यादा पहाडी वा ली एतिक उप्रशक्पा हाता है तो इस लिए हम इनको ऐसे प्लेन प्लेन वारे इरिया पे लियाए जहां पर यह चणने के लाइए honest मेँ जहाद पहाडी इरिया में नहीं ले जाते हैं और ऐसे वीजिन परका कुछी में बहुत खुछ रहती और पहाडी एरिया में जाने से खुदी धुर जाती है अब आप किम से बादा पेठ में ख्ता खाका के और अपने मुह से और यह नीचे पानी की जलधारा बहती है वहां पे पानी पीते हुए घर जाएंगे मेरे साथ है अभी है चुटकू और हम जा रहें अभी खेत को सब जा रहाने हेलो कर बेटे हेलो काईच है और हमारी गाई यहां पे है सारी बाहर बांदी है और मोसम भी थोड़ा खळाव हो चुका है तो आप चलेंगे खुद आब ठीक है कि जलो FRE कार ऐसा अच्छा का अच्छा अच्छा कि अच्छाUNG रहा ही आशी बाओने फोलाई काई जंता हंट के और यहां पर चुट को बिंदे निकालने लग गा एँ हम गींदी को आया एक्षियी धेख .. कि ईस भार तो हो कि आ थो को दो केंट में निकालो इसको निकालने के आप आप से निकाला जाय कि नुम नो तोड़ द्यां तोड़ दी वाव यार यहां देख कितने भिंडे लगी है यहां पर देखो कितने सारी भिंडे लगी है एक यह मैंने अभी निकाली है दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उन्नित, इस वह तो बहुत सार यहां देखो कितने बड़ी भिंडी है और देखते हैं यह कैसी एक राव एक अच्छी है अच्छी है यह देखो टूट गई बीच में से मैं इस तरह से करती हूं भिंडी की पेचान तोड़ के देखती हूं उसको बस बड़े तोड़ जाएगी टैनिस की आरे यह जूले द निगाल दी है यह देख सकते हैं आप कितनी सारी भंडी हो गई थोड़ी से दिखरी समय बठी वन केजी से तो यह जाद आई है चलो बिटे अब चलते घर अब जारे हम घर और यहां पे बैंगन भी लगई अब थोड़े बैंगन इसकी सब जीवें में एक खाली अब देख कितो के हाल आज के लिए देख गिरा है यह देखो गाइज मक्की के खेत में बड़ी में गास निकालते हुए बड़े सुन्दर लग रहे हैं फॉन साथ मैं सुनते हुए कि हाई है ऐई बाइ रही हम जारे इतको बींद और यह गोभी इतको गोभी तो गैस गोभी हो गई है कि इपको सब में यहाँ झेचो कि अब लगच खेत की है जाने तो पत्तिस को और यह देखो यहां पर अर्वीगे पत्ते अर्वीगे पत्ते हैं यह वाले यह देखो इसका साग भी बनता है वर इसके देंदले इंदरे कुछ ऐसे बोलते है वो भी बनते है वर टेस्टी होते है है यह दादी परेजलो करो है है करते है कि दिखोगा इसी है चोटा चुटकु विराज और यह दिखो है इसको ताइप से कुछ हुई मेरे को बैख को इस तरह से हुई थी पहले बाट मिर को इस तरह से इंथी इसको चमड़ी ओप निकल रही है इसकी स reco जोंकर इसकी स्किन जई और ओ झाक सब्साटी तो मुझे जा और इप फाहां आँ है इसे देखु अपना प्रोणी यह राजमा से इसना उपसे प्लों ओब आपनी पहुंचती है वहां पर आपने यह और बूठ्डा इसबार अच्छा है वट पका नहीं ले रहा है बहुत जादा पकने में अच्छा यह है देखो काफी टेंग लग जाएगा इस मोई पपने में अभी तो ही यह मतलब बिल्कूरी छोटा है और देखो के तो मैं आशल हरा भरा कितना है बहुत मज़ेदार है एक लोग थोड़ा सा व्यू यहां से मौसम में थोड़ थोड़ी बादल फिर से आ चुकिया है कर देखो कायओ नीचले साँड पर यह पलं कि पैड़ टिया मैं इस बार तो यह काफी बड़ बड़े यह पौदे हो चुके हैं यह कम से कम 11 बार बारा वारा धुयट सेर हैं यह परे देखो कितने बड़े बड़े हो चुके हैं यह पोदे पलं कीаствारी है, dallू के यहां पर अंगुई भी लगे थे कुछ टाइम पहले वो खतम हो चुके हम नहीं खाए नहीं पंचियों नहीं खाए सारे और नीचर जा पानी फ़ल भी लगे है मैं निचर जाओंगी अभी क्योंकि इसे बहुत बहुत गहास है तो गाइस अविजय में यहां पर आडिटिंग कि तो मुझी लगा कि इस तरह से बड़ा मुश्किल हो रहा है डिली वीडियो दिन में शूट करना और शाम को आडिट करके उसको इदन से अपलोड करना आसे कि बड़ी मुश्किल आ रही है तो आज ऐसे संडे है तो कल मंदे है तो आज का वीडियो तो मैं डालूंगी तो फिर एसी तीसरे दिन को एक दिन चोड़ के तीसरे दिन व्लोग ले आउंगे आँ गया व्लोग ले ताकि मैं अच्छे से आडिट कर सको मुझे अच्छे से टाइम मिल सके तो आपको व्लोग पसंदा होगा और रात हो चुकी है इस तरह इंब आप में कुछ विशूट नहीं कर सकती हूँ और यह देखो मेरा स्टरी टेबल यहां पर और बुक्स भी यहां पर है तो आपको वीडियो पसंदा होगा पसंदा होगा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए अपने प्यारे-प्यारे एंड दो सब्सक्राइब मार चानल तो गईज हमारे